नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल में तो आज के वीडियो में मैं बताने वाला हूँ कि किस तरीके से आप My Jio एप्लिकेशन के अंदर अपना डेटा चेक कर सकते हैं कितना आपने यूज किया हुआ है और कितना बचा हुआ डेटा है आप तो पर यह होता है कि हम लोग कितना यूज कर जाते हैं पता नहीं चलता है फिर जियो की तरफ से एक मैसेज आता है कि 50% डेटा आपने यूज कर लिया है और आप सोचते रहते हैं यार कहां मेरा डेटा चला गया तो आज पूरी जानकारी लेंगे कि कहां आपका डेटा चला गया किस अप्लिकेशन ने कितना डेटा यूज किया है इस बाइस भी सारी जानकारी मिलती है दोस्तों माईज्यो अप्लिकेशन पर तो इस वीडियो को अंतर देखिए सबी कुछ में बताने वाला हूँ तो शुरुआत करने से पहले आपको करना होगा दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब अगर आभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है थाकि और भी जो वीडियो में बनाता हूँ वो भी आप तक पहुंच सके हैं तो शुरुआत करते हैं, सबसे पहले चलते हैं MyGU application की तरफ, तो locate करते हैं, कहाँ पर हमारी application ने अगर नहीं मिलती है, तो फिर मेरा ultimate अतियार जो कि मैं MyGU application यहाँ पर type कर दूँगा, यहाँ से मैंने MyGU देख लिया, और यह मैंने application दोस्तों खोल ली है, इस प्रकार से जब application खुल जाती है, आपको डारेक्टली यहाँ पर दिख जाता है, कि कितना data आपका बचा हुआ है, कितना आपने यूज़ किया है, लेकिन कई बार ऐसा होता है, कि हमें पता भी नहीं होता है, और data बहुत कम यहाँ पर दिखा था, जैसे कि मेरा 1.86GV मुझे दिख रहा है, कि सबसे बढ़िया चीज़ होती है, कि आप एक statement यहाँ से निकाल लीजिए, जिसमें आपको पता चल जाएगा, कैसे statement निकालनी है, तो आप यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं, जिसमें आपको थोड़ी बहुत जानकारी मिल जाएगी अंदर, कि data इस प्रकार से यूज़ हुआ है, सुबह साड़े पांच बज़े या छे बज़े की करीब मैंने एक सुबह अलिसम भी यूज़ किया है, फिर रात को बारा बज़े की करीब मैंने यूज़ किया है, तो इस प्रकार से आपको सारा data यहाँ पर मिल जाता, अगर आप यहाँ से ना देखना चाहें, तो एक और होती है कि statement, तो आपको क्या करना होगा, यह जो यहाँ पर दिख रहे हैं बिन्दू, यह menu बार कहलाता है, इसे आप कर लीजिए open, यहाँ से आपको जाना होगा दूस्तों, माई स्टेटमेंट की तरफ, जब आप माई स्टेटमेंट की तरफ जाते हैं, इसे open कर लेते हैं, तो यहाँ पर आपको इस तरीके का चीज़ा दिखेगी, कि 23 जून से लेकर 29 जून तक जितना भी मैंने सारे usage में देख सकता हूँ, आप चाहें तो एक calendar को कम जादा भी कर स कितने तारीक तक का देखना जाते हैं, पर्टिकलर किसी डेट का देखना चाहेंगे, मान के चलिए 15-16 का देखना जाते हैं, 16 इसे कर दीजिए 15 तो आपको दिख जाएगा directly वहाँ पर, इस प्रकार से चीज़ें होती हैं दोस्तों, अभी हम इसे वापस set कर लेते हैं, latest data द submit का option दबाएंगे, view statement पर हमने click कर रखा है, जैसे हम दबाते हैं, तोड़ी सी processing होती है दोस्तों, उसके बाद इस प्रकार से एक page खुल कर आता है, जिसमें आपको ये सारी limits, इसारी चीज़ें दिख जाती हैं, कि इतने तारीक से इतने तारीक तक आपने कितना क्या अगर आप चाहते हैं देखना, तो हमें जाना है कि plan details में कितना यूज किया था, हम जाएंगे plan details में, इस परकार का plan हमने दलाया हुआ है, यूज है, charges में चले जाएंगे, तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि data कितना यूज किया गया है, तीन चीज़ें, आप चाहें तो voice द दिखा रहे हैं, दोस्तों, actually क्या है, ये usage नहीं है, ये जो आपको 00 दिख रहे हैं, ये usage नहीं, ये usage charges हैं, अगर आपको उसके उपर कोई आपके data usage पर कुछ चार्ज लगा है, तो वो यहाँ पर show होता है, लेकिन क्योंकि आपने free data pack करा रहा है, unlimited तो यहाँ पर 0 ही दिखा करा जाता है, अब यहाँ पर भी देखे, जो आप ये चीज़ा देख रहे हैं, charges कितने कितने आपको कितने कितने तारिक को लगे हैं, बढ़ हमें देखना है कि data कितना यूज किया है, तो हम क्या करेंगे, ये जो option दिखाई दे रहा है, ये वाला जो option दिखाई दे रहा है, इस पर हम करेंगे click, ये देखिए, यहाँ पर आपको time के साथ दिखाई देता है कि कितना mb आपने use किया था, देखिए 142 mb, तो इस प्रकार से आप check कर सकते हैं, तो दोस्तों ये था data check करने का पूरा method, अगर आप चाहते हैं, myg application से पूरी की पूरी जानकारी ले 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 तो आप ऐसा कर सकते हैं, I hope आपको वीडियो जरूर पसंद आया होगा, अगर पसंद आया है तो like जरूर कर दीजेगा, channel को subscribe कर दीजेगा, comment section में अपने सुजाओ लिख कर भीज सकते हैं, फिराल के इतना ही, धन्यवाद